अस्सलाम वालेकुम grade four my name is Sadaf and I am your computer teacher. मुझे उम्मीद है कि सब लोग ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं अपना यूनिट नंबर थ्री जिसका नाम है इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। और आज हम पढ़ेंगे कुछ इंटरेस्टिंग सी input devices के बारे में। तो चलिए बोर्ड की तरफ। जी स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि Computer कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करता है। हमने बात की थी Computer वर्क करता है तीन स्टेप्स पे, जो कि क्या है, इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। तो स्टूडेंट्स, इनपुट हमने बात की थी कि इनपुट क्या होती है। इनपुट इंस्ट्रक्शंस और डेटा होते हैं जो कि हम लोग Computer को देते हैं, जिसके ऊपर बाद में प्रोसेसिंग होती है और Computer फिर हमें आउटपुट शो करता है। तो स्टूडेंट्स, आउटपुट किस तरह से शो की जाती है, प्रोसेसिंग किन डिवाइसेस को इस्तेमाल करके होती है, ये सारा कुछ हम इस यूनिट में पढ़ने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं input devices की। Input devices Computer को इनपुट देने के लिए इस्तेमाल होती हैं। इनपुट पता है ना क्या होती है, इंस्ट्रक्शंस और डेटा। तो स्टूडेंट्स चलिए input devices की डेफिनेशन देख लेते हैं। The devices used to give data and instructions to the computer. तो स्टूडेंट्स, ऐसी डिवाइसेस जो कि Computer को डेटा और इंस्ट्रक्शंस देने के लिए इस्तेमाल होती हैं, उनको हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं input devices. ठीक है, इनपुट यही तो होती है Computer को डेटा और इंस्ट्रक्शंस देना। तो फिर इनपुट देने के लिए जो हम डिवाइसेस को इस्तेमाल करते हैं उनको हम कहते हैं input devices. ठीक है, तो देख लेते हैं कि इस यूनिट में हम कौन-कौन सी input devices के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ेंगे Keyboard के बारे में, mouse के बारे में पढ़ेंगे, joystick क्या होती है उसके बारे में पढ़ेंगे, फिर हम देखेंगे कि touch pad क्या होता है, हम पढ़ेंगे माइक्रोफोन्स के बारे में, स्कैनर, touch screen और trackball के बारे में। तो स्टूडेंट्स, अब आगे हम लोग बारी-बारी इन सारी डिवाइसेस के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो है ना ये इंटरेस्टिंग लेक्चर। तो चलिए देखते हैं Keyboard क्या होता है। जी स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि Keyboard क्या होता है। Keyboard हमारी सबसे बेसिक इनपुट डिवाइस है और Keyboard के ऊपर होती हैं कुछ कीज़ जिनको हम लोग प्रेस करते हैं और जो भी कैरेक्टर्स हम लोग लिखना चाहते हैं वो Computer स्क्रीन पर अपीयर होना शुरू हो जाते हैं। इतना तो सबको पता होगा ना जी। तो चलिए स्टूडेंट्स, Keyboard की डेफिनेशन देख लेते हैं। Most commonly used input device. सबसे पहली बात कि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम input devices के बारे में पढ़ रहे हैं। और Keyboard क्या है स्टूडेंट्स? Keyboard है इनपुट डिवाइस। ठीक है, और इनपुट डिवाइस क्या होती है? ऐसी डिवाइसेस जो कि हम लोग यूज करते हैं Computer को डेटा और इंस्ट्रक्शंस देने के लिए। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स आगे देखिए।
It has number, alphabet and special character keys और उसके अलावा होती हैं फंक्शन कीज। तो स्टूडेंट्स, अभी हम लोगों ने बात की कि Keyboard पर क्या होती हैं, डिफरेंट टाइप्स की कीज होती हैं, ठीक है। और वो कीज किस किस तरह की होती हैं? वो नंबर कीज होती हैं, वो अल्फ़ाबेट कीज होती हैं। अल्फ़ाबेट्स कितने होते हैं स्टूडेंट्स? 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं ना ए टू जी। जी, तो हमारे Keyboard में 26 अल्फ़ाबेट कीज होती हैं ए टू जी, लेकिन उनकी अरेंजमेंट थोड़ी डिफरेंट होती है, ठीक है। आप लोग अपने अपने कंप्यूटर्स पर देखिएगा, आपको उनकी अरेंजमेंट डिफरेंट नज़र आएगी। तो स्टूडेंट्स, वो अरेंजमेंट डिफरेंट इसलिए होती है ताकि आप लोग उनकी टाइपिंग स्पीड को बढ़ाया जा सके। तो स्टूडेंट्स, अल्फ़ाबेटिक कीज़ के अलावा और कौन कौन सी कीज़ होती हैं? स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने फुल स्टॉप टाइप करना है, हाइफन टाइप करना है या स्लैशेस टाइप करनी है, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये हैं स्पेशल कैरेक्टर्स, ठीक है। तो स्पेशल कैरेक्टर्स के लिए भी Keyboard में कीज़ होती हैं। जी स्टूडेंट्स, उसके बाद है फंक्शन कीज़। तो फंक्शन कीज़ Computer में क्यों यूज़ होती हैं? जी स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अपने अपने कीबोर्ड्स पर देखा होगा, बिल्कुल टॉप पे एक रो में 12 कीज़ होती हैं जिन पर लिखा होता है F1, F2, F3 और F12 तक ये 12 कीज़ होती हैं। स्टूडेंट्स, उन कीज़ को हम लोग कहते हैं फंक्शन कीज़ और उन सब फंक्शन कीज़ का स्पेसिफिक फंक्शन होता है, ठीक है। चलिए आगे देखें। You press the key and can see the character on the screen. हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट्स, हम लोग अपने Keyboard के जरिए कीज को प्रेस करते हैं और जिस भी की को हम लोगों ने प्रेस किया है उससे रिलेटेड जो कैरेक्टर है वो अपीयर हो जाएगा कहाँ पे? हमारी स्क्रीन पे। और स्क्रीन कहाँ होती है स्टूडेंट्स? मॉनिटर पे। तो स्टूडेंट्स, मॉनिटर की स्क्रीन पर आप लोग उस कैरेक्टर को देख सकते हैं जो कि आप लोगों ने टाइप किया है किस तरह से, Keyboard पर कीज प्रेस करने से, ठीक है। स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी स्क्रीन पर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये जो पिक्चर आप लोगों को नजर आ रही है ये क्या है? ये है एक Keyboard. सबने Keyboard देखा हुआ है ना? आपके घरों में जो कंप्यूटर्स हैं उनमें भी Keyboard होता है, आप लोगों की Computer लैब्स में भी Keyboard होता है। तो स्टूडेंट्स, सब लोगों ने Keyboard देखा होगा। अब जिस तरह से हम लोगों ने बात की थी कि फंक्शन कीज़ होती हैं, अल्फ़ाबेटिक कीज़ होती हैं, नंबर कीज़ होती हैं, आप लोगों को इस Keyboard में सारी कीज़ नज़र आ रही हैं ना? जी स्टूडेंट्स, तो इस Keyboard को यूज़ करते हुए हम लोग क्या करते हैं, Computer को इंस्ट्रक्शंस और डाटा देते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिवाइस देखते हैं क्या है। नेक्स्ट डिवाइस है mouse. A pointing device used to select objects on the computer. Students, आप लोगों ने mouse देखा है ना? सबने देखा होगा। जिस तरह से Keyboard एक बेसिक डिवाइस है, उस तरह से mouse भी बहुत बेसिक Input device है।
आमतौर पर हर Computer पर mouse ज़रूर होता है। तो स्टूडेंट्स, mouse क्या है? mouse है एक पॉइंटिंग डिवाइस, ठीक है। स्टूडेंट्स, Keyboard क्यों यूज़ होता था? Keyboard यूज़ होता था टाइपिंग करने के लिए, ठीक है। और mouse क्यों यूज़ होता है? mouse यूज़ होता है आपके कंप्यूटर्स पर ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करने के लिए। वो ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, वो पिक्चर हो सकती है, वो टेक्स्ट हो सकता है, वो कोई आइकॉन हो सकता है, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे देखिए, While you work on the computer, the cursor follows the movement of the mouse. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कर्सर क्या होता है। स्टूडेंट्स, आप लोग जब mouse को यूज़ करते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा आपकी स्क्रीन पर एक छोटा सा एरो का निशान होता है, जो कि कैसा होता है? ऐसा होता है। एक ऐसा एरो का निशान आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आता है ना जब आप लोग मूव कर रहे होते हैं अपने mouse को। तो स्टूडेंट्स, ये निशान क्या कहलाता है? ये होता है कर्सर, ठीक है। तो जिस जिस तरह से आप लोग जिस जिस डायरेक्शन में अपने mouse को रोटेट करते हैं या अपने mouse की मूवमेंट करते हैं, उस उस तरह से ये कर्सर आपको मूव होता हुआ नजर आता है। तो स्टूडेंट्स, mouse के मूवमेंट के अलावा भी कुछ फंक्शंस होते हैं। आप लोगों को mouse पर दो बटन्स नजर आ रहे होते हैं, ठीक है, और एक छोटा सा व्हील नजर आ रहा होता है। वो बटन्स यूज होते हैं लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक करने के लिए, और जो व्हील होता है वो स्टूडेंट्स आपके पेजेस को स्क्रॉल करने के लिए यूज होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग mouse को यूज करते हुए सिंगल क्लिक भी कर सकते हैं, डबल क्लिक भी कर सकते हैं और स्क्रॉलिंग भी कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा फंक्शन परफॉर्म करना चाह रहे हैं और वो फंक्शन कौन से बटन को यूज करते हुए परफॉर्म होगा। तो स्टूडेंट्स, एक बार अपनी स्क्रीन पर देखिए। स्टूडेंट्स, आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर एक पिक्चर नजर आ रही है। जी स्टूडेंट्स, ये क्या है? ये है एक mouse, जो कि है एक पॉइंटिंग डिवाइस। अभी हम लोगों ने इसी के बारे में तो पढ़ा है। जी स्टूडेंट्स, तो mouse डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। कुछ mouse में बॉल यूज होती है, कुछ mouse में लेज़र लाइट यूज होती है, फिर कुछ mouse वायर्ड होते हैं, कुछ mouse वायरलेस होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मार्केट में डिफरेंट टाइप्स के mouse अवेलेबल होते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिवाइस देखते हैं क्या है। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है joystick. joystick सबसे पहले तो समझ लेते हैं होती क्या है। स्टूडेंट्स, आप लोग गेम्स खेलते होंगे, खेलते हैं ना, सब खेलते हैं। तो स्टूडेंट्स, गेम्स खेलने के लिए और उस गेम्स में ऑब्जेक्ट्स की मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए हम लोग कुछ स्पेशल डिवाइसेस यूज़ करते हैं। उसमें से एक डिवाइस है joystick. तो स्टूडेंट्स, joystick हम लोग यूज़ करते हैं गेम्स खेलने के लिए। फिर भी एक बार इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं।
A pointing device used to play games on the computer. अभी हम लोगों ने यही बात की है ना कि ये ऐसी पॉइंटिंग डिवाइस है जो कि क्या करती है, आप लोगों को गेम्स प्ले करने में हेल्प करती है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। The stick can be rotated in different directions to control movement of objects. तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने बात की थी कि हम अपनी गेम्स में जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए joystick का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें ये तो पता ही नहीं था कि हम लोग उसको किस तरह से यूज़ करेंगे और किस तरह से हमारी मूवमेंट चेंज होगी। तो स्टूडेंट्स, ये जो स्टिक होती है इसको आप लोग डिफरेंट डायरेक्शंस में रोटेट करते हैं ताकि आप लोग अपने ऑब्जेक्ट्स की मूवमेंट को कंट्रोल कर सकें। और स्टूडेंट्स, इसके अलावा इस पर कुछ बटन्स भी होते हैं जो कि आप लोगों को गेम्स खेलने में हेल्प करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं अपनी नेक्स्ट इनपुट डिवाइस के बारे में, जो कि क्या है, एक trackball है। तो स्टूडेंट्स, trackball बहुत कम यूज़ होने वाली पॉइंटिंग डिवाइस है। जिस तरह से हम लोग mouse को यूज़ करते हैं उसी तरह से हम लोग ट्रैक बॉल्स को यूज़ करते हैं। ठीक है, लेकिन क्योंकि mouse इतने कॉमन है इसलिए हम लोग ट्रैक बॉल्स को बहुत कम यूज़ करते हैं और ज़्यादातर हम क्या यूज़ करते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस के तौर पे हम mouse को यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स देख लेते हैं कि trackball होते क्या हैं। Students, it looks like an upside down mouse. इस बात की आप लोगों को तब समझ आएगी जब मैं आप लोगों को इसकी पिक्चर दिखाऊंगी। चलिए आगे देखिए। Trackball remain stationary. Stationary का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? स्टेशनरी का मतलब होता है साकिन, यानी कि ये मूव नहीं करता है। तो अगर स्टूडेंट्स ये मूव नहीं करता है तो हम किस तरह से अपने कर्सर को मूव करेंगे स्क्रीन पर? चलिए देखें। It has a ball that is rotated to move the cursor on the screen. यानी कि इसके ऊपर एक बॉल होता है जिसको हम रोटेट करते हैं, किस लिए? अपने कर्सर को स्क्रीन पर मूव करने के लिए। ठीक है। It is rotated by hand in any direction. तो स्टूडेंट्स, हम बॉल को किस तरह से रोटेट कर सकते हैं? हम उसको अपने हाथ से रोटेट करते हैं डिफरेंट डायरेक्शंस में। किन डायरेक्शंस में रोटेट करते हैं? जिस डायरेक्शन में हम अपने कर्सर को मूव करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट्स पिक्चर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये है एक trackball. आप लोगों ने बहुत कम देखा होगा इसे, है ना? तो स्टूडेंट्स आप लोग इसे ज़रा गौर से देखिए, क्योंकि इसका बॉल जो है वो ऊपर की तरफ है और हम लोगों ने बात की थी कि mouse में जो बॉल होता है वो कहाँ होता है? नीचे की तरफ होता है, और trackball में बॉल कहाँ होता है? ऊपर की तरफ होता है। इसीलिए हमने कहा था कि it looks like an upside down mouse. ठीक है स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी। तो चलिए नेक्स्ट डिवाइस देखते हैं क्या है।
जी स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि नेक्स्ट इनपुट डिवाइस क्या है। चलिए देखिए, नेक्स्ट है touch screen. touch screen क्या होती है स्टूडेंट्स? टच का मतलब क्या होता है? टच का मतलब होता है छूना, और स्क्रीन क्या होती है? जैसे मॉनिटर की स्क्रीन होती है, आप लोगों को जो भी आउटपुट है वो कहाँ नज़र आती है स्टूडेंट्स? स्क्रीन पर नज़र आती है ना जी। तो स्टूडेंट्स, इस स्क्रीन को हम लोग टच कर सकते हैं, यानी कि इसको छू कर इसको इनपुट दे सकते हैं। जैसे कि आप लोग मोबाइल फ़ोन्स यूज़ करते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, एक ही स्क्रीन पर हम लोग इनपुट भी देते हैं और वहीं पर हमें आउटपुट भी शो होती है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से काम करती है touch screen. चलिए देख लेते हैं इसकी definition. It allows us to enter input by simply touching the display screen. Students, हम लोगों ने बात की थी डिस्प्ले स्क्रीन क्या होती है, जहां पर आपको आपकी आउटपुट नजर आती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं डिस्प्ले स्क्रीन। अब स्टूडेंट्स बात यह है कि उसी डिस्प्ले स्क्रीन को आप लोग टच करके क्या कर सकते हैं, इनपुट दे सकते हैं। तो touch screen का सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आप लोग एक ही स्क्रीन को यूज करते हुए आउटपुट और इनपुट कर सकते हैं। चलिए स्टूडेंट्स आगे देखिए। It records input when the finger contacts the screen. जब आपकी फिंगर स्क्रीन को कांटेक्ट करती है, यानी कि जब आपकी फिंगर स्क्रीन को टच करती है, तो सिस्टम क्या करता है, इनपुट रिकॉर्ड करना शुरू कर देता है। ठीक है स्टूडेंट्स, आप लोगों ने मोबाइल फ़ोन्स तो आप लोगों ने सबने यूज़ किए होंगे, या एटीएम मशीन्स आप लोगों के पेरेंट्स यूज़ करते होंगे, आप लोगों ने देखा होगा उन्हें यूज़ करते हुए। तो स्टूडेंट्स एटीएम मशीन में भी टच स्क्रीन्स यूज़ होती हैं, और उसके अलावा कहाँ touch screen यूज़ होती है, उसके अलावा यूज़ होती है मोबाइल फ़ोन्स में, और आप लोगों के टैबलेट्स में भी यूज़ होती है, और उसके अलावा कुछ लैपटॉप्स में भी touch screen का फीचर पाया जाता है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट इनपुट डिवाइस देखें। नेक्स्ट है touch pad. It is used in laptops. Students आप लोगों ने देखा होगा कि लैपटॉप्स पर mouse नहीं होता है। वैसे तो हम लोग अटैच कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली हम लोग उसके ऊपर mouse के बगैर भी काम कर सकते हैं। तो वो किस तरह से करते हैं स्टूडेंट्स, उसके ऊपर होता है touch pad. ठीक है, तो touch pad पर जब हम लोग अपनी फिंगर्स को मूव करते हैं तो हमारा कर्सर क्या करता है, स्क्रीन पर मूव करता है। चलिए आगे देखिए। You can move the cursor on the screen by moving your finger on the touch pad. यानी कि आप लोग अपने कर्सर को स्क्रीन पर किस तरह से मूव करते हैं, touch pad पर अपनी फिंगर को मूव करके। तो स्टूडेंट्स touch pad पर आप लोगों को दो बटन्स भी नजर आते हैं, जैसे कि हम लोगों ने mouse के लिए दो बटन्स पढ़े थे ना, उसी तरह से स्टूडेंट्स touch pad पर भी दो बटन्स होते हैं और ये उसी तरह से काम करते हैं जिस तरह से mouse के लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक के बटन्स काम करते हैं। तो स्टूडेंट्स अपनी स्क्रीन्स पर देखिए, आप लोगों को एक पिक्चर नजर आ रही है।
जी स्टूडेंट्स, ये है एक touch pad. आप लोग देख सकते हैं कि ऊपर का एरिया बिल्कुल खाली है और नीचे दो बटन्स आप लोगों को नज़र आ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, ये बटन्स यूज़ होते हैं लेफ़्ट क्लिक और राइट क्लिक करने के लिए, और जो एरिया खाली है वो आप लोगों की फिंगर को मूव करने के लिए यूज़ होता है, जिससे क्या होता है, आपका कर्सर आपकी स्क्रीन पर मूव करता है। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोगों ने ये सिक्स Input devices के बारे में पढ़ा है। बाकी की दो डिवाइसेस के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।